नमस्कार दोस्तों मैं प्रिती शर्माद अफेक्ट टाई में आपका स्वागत है हम आपको रियल फेक्ट दिखाने के लिए सीधर डेरा सच्चा सोदा के अंदर की तस्वीर दिखा रहे हैं यहाँ पर हमारे साथ नोजवान लड़कियां जो जुड़ी हुई हैं उनसे सवाल करते हैं खासकर आज हम जो पहुंचे हैं जो मेगा फ्री आइकेम डेरा सच्चा सोदा के दवारा लगाया जा रहा है उसकी कवरेज करने के लिए जो पहुंचे हैं जो डेरा सच्चा सोदा इतने मानबता बलाई के कारे करता है उसकी रिपोर्ट लेने के लिए क्या रियल फैक्ट है वो जानने के लिए हम पहुंचे हैं हमने देखा कि हजारों की तदाद में काफी गरीब लोग जो अपना फ्री आँखों का अप्रेशन करवाने के लिए काफी गरीब जनता जो यहां पर पहुंचे हुई है और हमने यह भी देखा कि सुपर स्पैसलिस्ट डॉक्टर हैं जो उनका इलाज करने के लिए आये हुए हैं जो काफी फेमस डॉक्टर हैं जो आँखों का अप्रेशन कर रहे हैं यहां पर लगातार काफी हजारों में अप्रेशन किये जा रहे हैं वो भी बिल्कुल फ्री में किये जा रहे हैं इसी कड़ी में हम लोगों से जुड़ रहे हैं और जो बच्चे यहां पर अपनी सेवा आप लोग कि sidere to a host हमारा मौटि यहांपर सेटर सेवा करना हम अपने गूरुजी के बचनों पर चलना चाहते हैं समाज के सेवा करना चाहते हैं इस देश को आगे बढ़ना चाहते हो और चाहते कि इस देश में कोई कि ऐसा नारो जिसे दुखों किसी परकार की कोई तकलीफ हो वस सारे अपनी जिंदगी खुशी से जी आप क्या कहना जाओगी किस मोटिप से आप डेरा सच्छा सुदा के अंदरो मैं मैं डेरा सच्छा सुदा ने सिर्फ सेवा करने के लिए आई हूं हुँ और हम स्कूल से हैं शाथित माम णाब जी गोल्ट स्कूल में और स्कूल के बारे में बहुत गलित बताया गया है और ऐसा कुछ भी नहीं हम होस्टल में रहते हैं हमने तो आज सक ऐसा कुछ देख आप बाबाजी के स्कूल के बच्चे हो वाँ होस्टल में भी रहते हैं क्या बताना चाहोगे यह आपने जो बात बताई है यह काफे गरम टॉपिक जो दुनिया में दिखाया गया, लगातार दिखाया गया, क्या कहना चाहोगी, क्या सच चाहिए? हम सब जानते हैं कि कुछ टाइम पहले बहुत कुछ हो करता है, मीडिया ने बहुत कुछ दिखाया कि यह है, यह है, यह है, पर हम अब 11th क्लास में हम दोनों मैडिकल कर रहे हैं, हमारा एम ही डॉक्टर बना है, हम लोगों की सेवा ही करना चाहते हैं, हमारे पेरेंट्स मी चा अपने हाथों से बड़ा किया जिनको उनके पेरेंट्स ने फियंक दिया था, जैसे कोड़े के कछरे इसे फिरीन ऐसे फिंक दिया था, उनको गुरुजी ने खुद उठागर अपने हाथों से पाला हो अनल एं और बो पड़ती है और हमने खुद देखा है cooking सी हाष्ड़ नाम जी स्कूल, गर्ल स्कूल का बच्चा है, तो मतलब पॉस्टर में कोई दिख करनी है, हर तरह की फैसिलिटी है, बहुत अच्छा रहने वाला, सब कुछ बहुत अच्छा है, जिसे आप स्कूल कॉलस में पढ़ते हो, वहां पर गुरु जी भी आते हो, जी हाँ, हम तो इस प्रिटी का सलीशन एक मिन्ट में कर देते हैं, बच्चो को आस तरह कोई दिककत ही नहीं थी, अभी भी हमें कोई दिककत नहीं है, सभी उंके बच्चनों पर उंके जो भी उनने रूरी रूल डैगॉलेशन से बनाय हूए, सभी उन पर ही चलते हैं, और इसलिए हमें कोई लिखती में नेचर किस तरह कहे गुरूजी का पीता जी के नेचर वारे तो आप पूछो ही मत वो इतने फ्रेंडली थे वो पेरेंट्स बाप फ्रेंड्स एवरीटिंग है वो बच्चों को इतना प्यार करते थे वो हर एक बच्चे की मुसीबत को सुनते थे जो भी मतलब पूणिया को वैसे तो बहुत प्यार करते हैं हम सब जानते ही हैं पर पता निमीडिया क्यों नहीं समझती पहले लोग बहुत कुछ दिखा चुके आपको पता ही है तरह आप क्या क्या चाहोगी किस तरह के हैं गुरूजी जैसा डेरे के बारे में गल्त बताया गया ऐसा प्रूदी औरे क्यों करते हैं तरह क्यातोफ है जब लोगते हैं हैं गयां तरह क्या है